Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे KPR Mill के Buyback की, जो कि आजकल ओपन है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अगर आपके पास KPR Mill के शेयर्स नहीं है तो क्या आपको Market से इसके शेयर खरीद के Buyback में participate करना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि भाई कंपनी करती क्या है, तो ये भारत की largest vertically integrated apparel manufacturing company है। Vertically integrated आप आसान भाषा में समझ सकते हैं कि रॉ मटेरियल से लेकर के फिनिश्ड गुड्स में जो भी चीजें होती हैं Apparel इंडस्ट्री में, वो इसको प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि Yarn, Fabric, इसके अलावा Readymade Garment. और इनकी अपनी Wind Mills हैं जो कि सत्तर परसेंट इनकी जितनी भी पर्सनल कंजम्पशन होती है उसको प्रोड्यूस करते हैं। इसके अलावा इनका Karnataka में एक Sugar Plant भी है। आप इनकी डिफरेंट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज की डिटेल यहाँ पे देख सकते हैं। इनके तमिलनाडु में ज्यादातर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है। इसके अलावा इनका Karnataka में एक Sugar Plant है और इथोपिया में इनकी गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है। और अब अगर बात की जाए KPR Mill के Buyback की डिटेल्स की, तो ये Buyback tender offer के जरिए करने वाले हैं। दो प्रकार के Buyback होते हैं, एक होता है Open Market से, जिसमें कि जब कोई कंपनी को Buyback करना होता है तो वो ब्रोकर से Market Price पे शेयर्स को खरीद लेती है, जैसा कि थोड़ा टाइम पहले Infosys ने किया था, वो Open Market के जरिए उन्होंने अपने शेयर्स को Buyback किया था। और दूसरा तरीका होता है tender offer के जरिए, जिसमें कि कंपनी अपने एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर से शेयर्स को रीपर्चेज करती है और ये शेयर्स Market Price से ज्यादा दाम पे रीपर्चेज किए जाते हैं। जैसा कि TCS का Buyback भी ओपन है, वो भी tender offer Buyback है, और KPR Mill का भी Buyback tender offer के जरिए होने वाला है। और जो Buyback का साइज है वो एक सौ उन्यासी Crore होगा। और अगर हम कंपैरिजन के लिए देखेंगे तो TCS का जो Buyback है वो अट्ठारह हजार Crore का है, तो उसके मुकाबले बहुत ही छोटा Buyback है। इसमें कंपनी बाईस लाख छत्तीस हजार शेयर्स को Market से Buyback करने वाली है और Buyback प्राइस आठ सौ पांच रुपए रखा गया है। जो आज की क्लोजिंग हुई है वो छह सौ पैंतालीस के आसपास हुई है, तो हम कह सकते हैं कि लगभग Buyback पच्चीस परसेंट प्रीमियम पे आ रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा Buyback लगता है। इसके अलावा अगर आपको इस Buyback में participate करना है तो आपको उन्नीस फरवरी, जो कि रिकॉर्ड डेट रखी गई है, इस तारीख को आपके पास इनके रिकॉर्ड में आप इनके शेयर होल्डर होने चाहिए। तो अगर आपको participate करना है तो इस डेट से दो दिन पहले आपको शेयर्स खरीदने चाहिए ताकि आप उन्नीस फरवरी को इनके रिकॉर्ड में शेयर होल्डर हो जाओ।
और 15 परसेंट का जो कोटा है हमेशा की तरह रिटेल शेयर होल्डर के लिए रखा गया है। और रिटेल शेयर होल्डर का मतलब कि जिस शेयर होल्डर के पास दो लाख या उससे कम के शेयर्स हैं रिकॉर्ड डेट को, यानी कि 19 फरवरी को इस केस में। बाकी डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर इनके आउटस्टैंडिंग शेयर्स की बात की जाए तो 4 फरवरी का जो डेटा था, यानी कि Buyback से पहले का जो डेटा है, उस दिन चौंतीस करोड़ चालीस लाख पचास हजार शेयर इनके आउटस्टैंडिंग है, जिसमें कि 74.72% इनके प्रमोटर के पास है और बाकी के 25.28% जैसे कि म्यूचुअल फंड, दूसरे इन्वेस्टमेंट फंड और रिटेल शेयर होल्डर के पास है। और अब अगर बात की जाए कि भाई कंपनी कितने शेयर हमारे Buyback कर सकती है, तो उसके लिए हमें ये कैलकुलेशन समझनी होगी। जैसा कि हमने पिछले पेज में देखा कि जो टोटल आउटस्टैंडिंग शेयर हैं कंपनी के वो हैं चौंतीस करोड़ चालीस लाख, इसमें से बाईस बाईस लाख छत्तीस हजार शेयर्स कंपनी Buyback करने वाली है, यानी कि ओवरऑल जितने शेयर आउटस्टैंडिंग है उसका 0.65% कंपनी Buyback करने वाली है। तो सबसे पहले अगर रिटेल शेयर होल्डर के केस में समझा जाए कि उनके कितने शेयर Buyback किए जा सकते हैं, रिटेल शेयर होल्डर अगेन जिनके पास रिकॉर्ड डेट को यानी कि 19 फरवरी को 2 लाख या 2 लाख से कम के शेयर्स हैं, तो एक्चुअल शेयर ऐसे कितने शेयर्स होंगे जिनके पास की 2 लाख या 2 लाख से कम है वो रिकॉर्ड डेट को पता लगेगा। लेकिन अगर हम दिसंबर 2021 का डेटा देखें तो ऐसे शेयर होल्डर जिनके पास 2 लाख या 2 लाख से कम के शेयर्स थे, उतने शेयरों, उसमें जो शेयरों की संख्या थी वो 2 करोड़ 3 लाख के आसपास थी। और जो रिटेल शेयर होल्डर्स के लिए रिजर्व रखा गया है Buyback का कोटा वो है तीन लाख पैंतीस हजार चार सौ, जो कि पंद्रह परसेंट है टोटल Buyback का। तो ये तीन लाख पैंतीस हजार चार सौ रिजर्व रखे गए हैं रिटेल कैटेगरी के। तो इसमें से अगर हम एंटाइटलमेंट देखें, यानी कि 2 करोड़ 3 लाख शेयर्स के बदले में अगर तीन लाख पैंतीस हजार चार सौ शेयर्स को Buyback किया जाता है तो एंटाइटलमेंट रेशियो निकल के आती है 1.65% के आसपास, यानी कि आपके पास अगर 100 शेयर्स हैं तो 1.65 शेयर्स कंपनी आपके Buyback कर सकती है। एटलीस्ट आपको लेटर आएगा इतने शेयर्स का कि आप एंटाइटल्ड हैं Buyback के लिए। और अगर हम हिस्ट्री देखें तो 2018 और 19 में भी कंपनी ने Buyback किया था और 2018 में जो एंटाइटलमेंट रेशो थी वो 12.63% थी, जो कि अभी 1.65% के आसपास निकल के आ रही है। अगेन ये चेंज हो सकती है अगर रिकॉर्ड डेट पे ये जो नंबर है ये चेंज हो जाता है, बट ज्यादा क्योंकि ये दिसंबर 2021 का ही डेटा है तो ज्यादा बदलाव की उम्मीद नहीं है। तो 12.63% एंटाइटलमेंट रेशो थी 2018 में, इसके बदले में 5 टाइम्स लोगों ने शेयर्स को टेंडर किया था, यानी कि 500% से ज्यादा टेंडर किए गए थे शेयर्स। तो अल्टीमेटली जितने भी लोगों का एंटाइटलमेंट थी उतने शेयर्स को Buyback कर लिया गया था, क्योंकि ज्यादा लोगों ने टेंडर किया था।
और अगर हम आए 2019 में, तो 2019 में एक तो जो Buyback साइज था वो थोड़ा बड़ा था और लोगों ने ज्यादा इसमें ऐसे शेयर होल्डर नहीं थे जिनके पास दो लाख या दो लाख से कम हो, तो 66.9% की एंटाइटलमेंट रेशियो निकल के आई थी जो कि बहुत ही अच्छी थी। और इसमें लोगों ने टेंडर भी ज्यादा शेयर्स नहीं किए थे, सिर्फ 50% के आसपास लोगों ने शेयर टेंडर किए थे। तो इस केस में जितने भी शेयर्स टेंडर किए गए थे वो सभी एक्सेप्ट हो गए थे, चाहे किसी ने पूरे के पूरे शेयर्स ही अपने टेंडर कर दिए हों, तो 100% एक्सेप्टेंस रेशियो रही थी, यानी कि 2019 का Buyback अच्छा रहा था। और अगर अब बात की जाए कि 2020 में कैसा हो सकता है, तो जो एंटाइटलमेंट रेशियो है वो बहुत ही पुअर है, तो इसमें आपके शेयर्स Buyback होने के चांसेस बहुत ही कम है, बहुत ही मिनिमल शेयर्स Buyback किए जाएंगे अनलेस कि कोई भी participate ना करे, और ऐसा लगता नहीं है क्योंकि Buyback का जो प्रीमियम है वो 25% के आसपास है करंट प्राइस से, तो मुझे लगता है कि लोग इसमें participate करेंगे। तो आपको स्पेसिफिकली Market से शेयर लेके Buyback में participate करना सेंस नहीं बनाता, क्योंकि आपके शायद 100 में से एक या दो शेयर ही Buyback किए जाएं इवन रिटेल कैटेगरी में। हाँ, अगर आपके पास ऑलरेडी इसके शेयर्स हैं तो जितने भी आपको एंटाइटल्ड होते हो आप, आप उसको Buyback में participate कर सकते हैं, क्योंकि करंट Market प्राइस से 25% प्रीमियम मिल रहा है, तो उस केस में तो आप participate कीजिए, लेकिन Market से स्पेसिफिकली खरीद के एटलीस्ट डेटा वाइज ये सेंस नहीं बनाता अनलेस कि आ, कोई भी इसमें participate ना करे, जो कि बहुत ही ज्यादा अनलाइकली लगता है। और अगर आप बात की जाए कि अगर आप जनरल शेयर होल्डर हैं, यानी कि अगर आपके पास 2 लाख या 2 लाख से ज्यादा के शेयर्स हैं 19 फरवरी को, तो आपके क्या चांसेस हैं? तो ऐसे शेयर्स की संख्या है 32 Crore 36 लाख, क्योंकि टोटल 34 Crore 40 लाख है, उसमें से 2 Crore रिटेल शेयर होल्डर के पास है, तो बाकी शेयरों की संख्या आती है 32 Crore 37 लाख के आसपास। और इनके लिए जो Buyback किए जाएंगे इनके शेयर वो होंगे 19 लाख के आसपास, क्योंकि टोटल 22 लाख 36 हजार हैं और इसमें से 3,35,400 रिटेल के हैं, तो बाकी के बचते हैं रेगुलर जनरल कैटेगरी के लिए। और इनकी जो एंटाइटलमेंट रेशियो निकल के आती है, यानी कि 32 Crore शेयर के बदले में सिर्फ 19 लाख Buyback किए जाएंगे, तो बहुत ही कम निकल के आती है, 0.6%। और अगर हम हिस्टोरिकली भी देखें तो 2018 में भी ये 1.61% थी और लोगों ने इसका 11 टाइम्स टेंडर किया था, तो उस वजह से सिर्फ 1.61% ही शेयर Buyback किए गए थे जनरल कैटेगरी में। और 2019 में भी ये रेशियो थोड़ी सी बेटर थी, बट 4.58% थी। यहाँ पे भी ज्यादा लोगों ने टेंडर किए थे, 641% लोगों ने टेंडर किया था, तो सिर्फ 4.58% ही शेयर्स को Buyback किया गया था जनरल कैटेगरी में। तो ओवरऑल अगर आप हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल है, यानी कि 2 लाख से ज्यादा के आपके पास यहाँ पे शेयर्स हैं, तो बहुत ही कम चांस है कि आपके शेयर्स को Buyback किया जाएगा। तो यहाँ पे Buyback के लिए तो स्पेसिफिकली आपका लेना बिल्कुल सेंस नहीं बनाता। हाँ, अगर आपके पास शेयर्स ऑलरेडी हैं तो आप Buyback में participate कर सकते हैं, हो सकता है कि कुछ मिनिमल शेयर आपके Buyback में निकल जाएं।
और अब अगर हम इनके हिस्टोरिकल Buyback को थोड़ा डिटेल में देखें तो 2018 का Buyback आप यहाँ पे येलो सेक्शन में देख सकते हैं। इसमें एक छोटा Buyback था, 108 करोड़ के शेयर्स को Buyback किया गया था। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो रिजर्व कैटेगरी है उसमें पिचानवे शेयर के बदले में 12 शेयर Buyback किए गए थे और जो जनरल कैटेगरी है उसमें बासठ शेयर के बदले में सिर्फ एक शेयर को Buyback किया गया था और दोनों ही केसेस में ज्यादा शेयर टेंडर किए गए थे, तो एग्जैक्टली सेम शेयर्स को Buyback किया था कंपनी ने। और अगर हम 2019 का डेटा देखें तो ये एक बड़ा Buyback था, दो सौ तिरसठ करोड़ था। इस बार 170, 179, 180 करोड़ के आसपास है, तो यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा Buyback था। और इसमें जो रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए 142 में से 95 शेयर्स को एंटाइटल किया गया था और लोगों ने क्योंकि participate नहीं किया था, टेंडर कम शेयर किए थे, तो यानी कि किसी के पास अगर 142 शेयर होंगे तो उसके सभी शेयर Buyback कर लिए गए होंगे। और जनरल कैटेगरी में भी एक सौ तिरपन शेयर के बदले में सात शेयर्स को Buyback किया गया था और हालांकि इसमें ज्यादा लोगों ने टेंडर किया था, तो यहाँ पे सिर्फ एक सौ तिरपन के बदले में सात शेयर ही फाइनली Buyback किए गए थे। तो अभी तक की डिस्कशन को अगर हम समराइज करें तो चाहे आप रिटेल कैटेगरी में या जनरल कैटेगरी में है तो ये Buyback ज्यादा अट्रैक्टिव नहीं लगता। बहुत स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है कि आपके शायद मिनिमल शेयर्स को ही Buyback किया जाए। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि आ, शायद ज्यादातर लोग टेंडर नहीं करेंगे और आपको चांस मिल सकता है कि आपके बहुत सारे शेयर Buyback कर लिए जाएं कंपनी के द्वारा, तो उस केस में अगर आप अभी भी participate करना चाहते हैं तो आ, ये टेबल आप देख सकते हैं। जैसा कि एक आठ सौ पांच रुपए का Buyback प्राइस है, अगर हम मानते हैं कि रिकॉर्ड डेट पे जो प्राइस है इसके आसपास चलता है तो आप रफली दो सौ अड़तालीस शेयर या इससे कम है तो आप रिटेल कैटेगरी में आएंगे। हालांकि अभी जो प्राइस चल रहा है उसके हिसाब से आप ज्यादा शेयर भी ले सकते हैं, बट अगर हम सेफ्टी के लिए मान के चलें कि आठ सौ पांच रुपए के आसपास इसका शेयर प्राइस हो जाता है उन्नीस फरवरी तक, तो आपके पास दो सौ अड़तालीस शेयर्स हैं, तो आप दो सौ अड़तालीस या उससे कम तो आप रिटेल कैटेगरी में आएंगे। तो उसके लिए अगर हम सिनारियो समझें तो अगर आपके पास बिल्कुल भी शेयर नहीं है इस टाइम पे और Market से खरीद के आप इस Buyback में participate करना चाहते हैं तो दो सौ अड़तालीस शेयर को अगर आप आज के प्राइस पे लें, रफली अगर राउंड फिगर में हम 650 का प्राइस लगाएं तो आपको एक लाख इकसठ हजार दो सौ रुपए खर्च करने पड़ेंगे। और अगर हम मान के चलते हैं कि मान लो आपके 25% शेयर Buyback कर लिए जाते हैं, 50% दूसरे सिनारियो में, तीसरे में 75 और चौथे में 100, ये चार सिनारियो हम डिस्कस करेंगे। हालांकि अगेन मुझे उम्मीद नहीं है कि आपके एक या दो परसेंट से ज्यादा शेयर्स को Buyback किया जाए, बट फिर भी जस्ट फॉर एग्जांपल अगर हम डिस्कस करें तो यहाँ पे आपके 62 शेयर्स Buyback किए जा सकते हैं, यहाँ पे 124 और आपके 100% किए जाएं तो 248 के 248 Buyback कर लिए जाएंगे। Buyback प्राइस आठ सौ पांच रुपए है, तो आपको हर शेयर पे जैसे 650 पे आप खरीदते हैं तो एक सौ पचपन रुपए का फायदा होगा। तो यहाँ पे आपको उनचास हजार नौ सौ दस रुपए का अमाउंट रिसीव होगा, क्योंकि आपके सिक्सटी टू शेयर्स Buyback किए जाते हैं और यहाँ पे अगर आपके सारे शेयर Buyback कर लिए जाते हैं तो एक लाख निन्यानवे हजार छह सौ चालीस रुपए आपको मिलेंगे। तो ओवरऑल जो प्रॉफिट निकल के आता है यहाँ पे एक सौ पचपन रुपए पर शेयर के हिसाब से 62 शेयर्स पे नौ हजार छह सौ दस रुपए का प्रॉफिट होगा। पचास परसेंट शेयर Buyback किए जाते हैं तो उन्नीस हजार का, और पचहत्तर परसेंट शेयर Buyback किए जाते हैं तो उनतीस हजार का ऑलमोस्ट, और अगर सभी शेयर्स को आपके Buyback कर लिया जाता है तो अड़तीस हजार का प्रॉफिट होने के चांसेस हैं। तो आपके पास जो रिटर्न के चांसेस हैं, अगर आप दो महीने के लिए एक लाख इकसठ हजार इन्वेस्ट करते हैं तो आपको छह परसेंट से लेकर के चौबीस परसेंट की रिटर्न मिल सकती है, एज्यूमिंग कि ज्यादातर लोग इस Buyback में participate ना करें। और जैसा कि मैं दोबारा से बोल रहा हूं कि बहुत ही ज्यादा अनलाइकली है कि लोग participate नहीं करेंगे, तो मुझे नहीं लगता कि आपको Market से शेयर खरीद के इसमें participate करना चाहिए। और अब अगर बात की जाए कि अदरवाइज क्या हमें इसका शेयर लेना चाहिए, क्या करंट प्राइस अच्छा है, अट्रैक्टिव है, तो सबसे पहले अगर पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो तीन साल में इस कंपनी ने 512% की अनबिलीवेबल रिटर्न दी है। पिछले एक साल में इनकी रिटर्न 246% की रही है। हालांकि पिछले एक महीने में इनका शेयर लगभग 12% गिरा है, पिछले एक वीक में लगभग 10%। हालांकि जब ये Buyback अनाउंस किया गया था जनवरी एंड में, तो उस टाइम पे इनका शेयर ने थोड़ी रिकवरी दिखाई थी, लेकिन वापस ये थोड़ा सा गिरा है। और अगर हम दिसंबर की शेयर खान की रिपोर्ट देखें तो वो इसका एवरेज टारगेट प्राइस 755 बताते हैं, और टिकर टेप के प्रेडिक्टिव एनालिसिस के हिसाब से जो इसका एवरेज टारगेट प्राइस है वो 750 के आसपास आता है, हायर साइड पे 850 और लोअर साइड पे 540 के आसपास। तो जो आज की क्लोजिंग हुई है वो 642 के आसपास हुई है। तो हम ये कह सकते हैं कि अभी अपने ये लोएस्ट टारगेट प्राइस और एवरेज टारगेट प्राइस के बीच में चल रहा है, तो प्राइसिंग डेफिनेटली अट्रैक्टिव लगती है। और अगर हम इनके पीयर्स एनालिसिस और फंडामेंटल को देखें तो ये एक small to mid cap company बोली जा सकती है। बाईस हजार Crore के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। पी रेशो, पीबी रेशो 42 और 9 की थोड़ी ऑन द हायर साइड लगती है, वैल्यूएशन हाई है, लेकिन अगर आप इनके पीयर से देखें जैसे कि Trident या SRF, तो उनकी तो पी रेशो इससे भी ज्यादा है। तो उस हिसाब से कंपैरेटिवली इनका वैल्यूएशन ठीक लगता है, इनकी रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छी है और इसमें डिसेंट करेक्शन आ चुकी है। तो अगर आपको कंपनी पे भरोसा है तो मे बी करंट प्राइस पे या किसी भी करेक्शन पे लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के लिए आप ले सकते हैं, लेकिन Buyback में पार्टिसिपेशन के लिए ये बिल्कुल भी सेंस नहीं बनाता। तो मुझे लगता है कि अगर आपको इसमें विश्वास है तो आप किसी भी करेक्शन पे इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए लीजिए। और उसमें अगर आपको थोड़ा और कॉन्फिडेंस लेना है तो अगर आप इनका प्रॉफिट देखेंगे तो 2019 में इनको 335 Crore का प्रॉफिट हुआ था नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस, जो कि बढ़ के तीन सौ Crore हो गया था 2020 में और 2021 में 515 करोड़ हुआ और अभी जो 2022 के 9 महीने गए हैं उसमें इनको 620 करोड़ से भी ज्यादा का प्रॉफिट हो चुका है। तो यानी कि इस साल में ये 800-900 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। तो इनकी बिजनेस बहुत ही अच्छा चल रहा है, थोड़ा वैल्यूएशन का थोड़ा सा डाउट है बट अदरवाइज बिजनेस काफी अच्छा कर रहे हैं। तो हो सकता है कि लॉन्ग टर्म में आपको काफी अच्छी रिटर्न दे, बट मेरे हिसाब से इसको करेक्शन में लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहिए, Buyback के लिए नहीं। और वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि जो भी व्यूज थे वो मेरे पर्सनल थे। अगर आप इस Buyback में participate करना चाहते हैं या इस शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपनी फर्दर रिसर्च कीजिए, अपने जानकार लोगों से बात कीजिए, उसके बाद अगर आपको ठीक लगता है तभी आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए। Thanks so much for watching the video and may God bless you all.